Hello everyone, welcome back to my channel. मैं चांदनी, आप सब कैसे हैं? I hope आप सब ठीक होंगे। तो आज मैं आप लोग के साथ न्यू स्टाइल में organza saree ko kaise ड्रैप करें, तो अभी काफ़ी वो चल रहा है, जो जैसे कि अभी मैं ड्रैप करके आप लोग को बताऊंगी तो आप उसको इजीली आप ड्रैप कर सकते हैं और काफ़ी अच्छा भी लग रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये organza saree है, जो कि ये पिंक कलर का साड़ी जो मैं ऑर्डर करी थी, और यहाँ पे ये साड़ी काफ़ी अच्छा आया था और इसके बाद ये इसका कपड़ा भी काफ़ी अच्छा था और मुझे इसका कलर भी काफ़ी अच्छा लगा। तो यहाँ पे मैं चारों तरफ साड़ी टक कर ली हूँ और अपने हिसाब से प्लेट को भी निकाल ली हूँ और जो हमारा एक्स्ट्रा साड़ी बचेगा उसको हमको क्या करना है, प्लेट बनाना है। बट प्लेट बनाने से पहले आपको यहाँ पे सबसे सबसे जो मेन इम्पोर्टेंट पार्ट्स होते हैं, जो यहाँ पे जो आपकी साइड प्लेट के अंदर जो आती है साड़ी, उसको हमें अच्छे से अंदर आपको टक कर लेना है, या फिर पिन से या फिर ऐसे भी आप टक कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं साड़ी का प्लेट भी बना ली हूँ और साड़ी को टक भी कर ली हूँ, ताकि अभी मैं आप लोगों को बताऊंगी कि क्यों आप उसको टक करेंगे तो आपको एक तो शेप आता है और इसके बाद आपको साड़ी मतलब प्लेट जो हमारी रहती है वो, वो एकदम अच्छे से बैठी रहती है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, अगर आप चाहें तो open pallu भी रख सकते हैं, बट मैं एक स्टाइल आपके साथ शेयर करना है तो मैं आप लोग के साथ यहाँ पे इसके बाद अभी बताऊंगी। तो ऐसे भी काफ़ी अच्छा लग रहा था, बट आप ऐसे करेंगे तो काफ़ी और भी खूबसूरत लगता है। तो ऐसे तो हम लोग सारी साड़ियों को पहनते हैं प्लेट बनाकर और इसके बाद open pallu, तो बट यहाँ पे उस पर काफ़ी अच्छा लुक आ रहा था। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने प्लेट बनाने के बाद में क्या करी हूँ कि ये साड़ी को यहाँ पे जो हमारा कंधे पर का प्लेट है उस पर मैं इसको टक कर ली हूँ और इसके बाद मेन पार्ट जो हमारा है साड़ी को, तो यहाँ पे चलते हैं अभी ठीक कर लेते हैं, जो कि हमारा आंचल है। तो आंचल को थोड़ा सा इसको जो हमारा प्लेट है उसको क्लोज़ करिएगा और एक दो बार ऐसे हाथों से अपने घिस दीजिएगा, वो काफ़ी अच्छे से बैठ जाता है। नहीं तो ओपन भी रहता है तो काफ़ी अच्छा लगता है, बट थोड़ा सा क्लोज हो जाता है, फैला नहीं रहता है। तो इसके बाद यहाँ पे सारे साड़ियों को अच्छे से ठीक कर लेंगे, मतलब बैठा लेंगे उसको, ताकि हमारा इधर उधर मतलब साड़ी जो है फूला फूला सा ना रहे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इजीली मैं इसको अच्छे से ठीक करने के बाद में जो हमारा पतला वाला बॉर्डर था उसको मैं खींच कर और यहाँ पे साइड में टक कर दी हूँ, ताकि यहाँ पे मैं पिन लगा सकूँ, ताकि आप लोग देख पाएँ कि ये हम जो मैं sareedraping करी हूँ वो कैसा लग रहा है। तो आप लोग ज़रूर कमेंट्स करके बताइएगा कैसा है जो मैं न्यू स्टाइल में आप लोग साथ sareedraping जो शेयर कर रही हूँ। तो यहाँ पे क्या करना है कि सारे प्लेट को पकड़ के और इसके बाद यहाँ पे पिन आपको लगाना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने इधर पतला करके और धीरे धीरे छोटा, ऐसे छोटा करके और जैसे जैसे मैं नीचे डाउन आई हूँ उसको चौड़ा कर दी हूँ, ताकि इससे क्या होता है कि अगर आप कहीं बाहर भी जाते हैं तो अनकंफर्टेबल फील नहीं होता है आपको। ए, मतलब कहीं पार्टी वगैरह कुछ भी अगर ऐसे करके जाते हैं, क्योंकि वो आपका पूरा पेट वगैरह सब कुछ ढका रहता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। और यहाँ पे मेन पार्ट एक आप लोग साथ मैं यहाँ पे शेयर करना चाहूँगी कि अगर आप यहाँ पे भी अगर अगर ज़्यादा डीप डीप नेक का ब्लाउज़ पहने हैं तो यहाँ पे अगर आपको चेस्ट के पास भी एक पिन टक कर लीजिएगा, उससे आपको काफ़ी अच्छा फील होगा और मतलब ऐसा नहीं लगेगा कि हाँ मतलब अब मैं साड़ी ऐसे पहन के मुझे अच्छा मतलब अनकंफर्टेबल फील हो रहे हैं, तो ऐसा बिल्कुल नहीं होने वाला है। तो इसमें
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से हमारा साड़ी ड्रैप हो गया है और काफ़ी अच्छा लग रहा है ये लुक, जो कि न्यू स्टाइल से मैंने ड्रैप करी हूँ इसको। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं काफ़ी टाइम से ऐसे साड़ी पहन के मैं रही थी, क्योंकि रील्स वगैरह मैं बनाई थी तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं, आपको साड़ी खुलेगी और अच्छे से मैं पहनी थी तो अच्छे से आपका रहेगा साड़ी। ऐसे ज़रूर ट्राई करिएगा। और वीडियो मैं ही पेंट करती हूँ। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर।